Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएँगे तुरई की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और बहुत ही आसान तरीके से बन जाते हैं। ज़्यादा इसमें सामान की ज़रूरत नहीं पड़ती है और ज़्यादा इसमें टाइम नहीं लगता है बनाने में। बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बताऊँगी, बहुत ही सिंपल तरीका ये है और बहुत ही टेस्टी और चटपटी सी हमारी ये सब्ज़ी बनी है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू किया जाता है। तो इधर मैंने तुरई ले लिया है, जो कि मैं आधा के जी ली हूँ और इसे मैं अच्छे से छील के मैं काट लेती हूँ, उसके बाद मैं दिखाती हूँ। इधर मैंने तुरई को अच्छे से धो करके काट लिया है और उनका छिलका निकाल ली हूँ। और इधर मैं दो बड़े साइज़ का प्याज ली हूँ, उनको भी मैंने काट लिया है। और बारीकी मैंने लहसुन और चिली को मैंने लिया है, काट ली हूँ उसको भी। तो चलिए गैस की तरफ़ चलते हैं, मस्टर्ड ऑयल डालते हैं। अब मैं इसमें मेथी और जीरा से तड़का लगाती हूँ। तो ये अब मैंने लहसुन की कलियाँ पाँच से छः ले लिया है और एक ग्रीन चिली, तो उनको भी तड़कने देते हैं। तब मैं इसमें ऐड करूँगी दो बड़े साइज़ के प्याज, जो कि बहुत ही मैंने बारीक काटा है और इसे बिल्कुल भी गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा इसको पकाना है। जैसे आप पिज़्ज़ा में कुक करते हैं थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का, वैसे ही टाइप का इसे इसे पकाना है प्याज को। तो इसीलिए मैंने, ताकि ये प्याज जले नहीं, इसीलिए मैं ढक करके इसे कुक कर रही हूँ। तो इधर देखिए हमारा प्याज अच्छे से पक गया है। तब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चने का दाल, जो कि मैंने आधा घंटा पहले इसे पानी में भिगो कर रखा था। तो काफ़ी अच्छा से फूल गया है, तो मैं इसमें ऐड कर दी हूँ चने की दाल। और टेस्ट अनुसार नमक डालेंगे और हल्दी पाउडर और चुटकी भर मसाला मैं ली हूँ, जो कि हाफ़ टेबल स्पून से भी कम है। इसमें ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो सभी चीज़ों को मिक्स करते हैं। तो तो मसाले हमारे मिक्स हो चुके हैं। तो इसमें ऐड करते हैं अब तुरई। तो मैंने तुरई को ऐड कर लिया है, अब इसे मिक्स कर लेते हैं। नेनुआ जो सब्ज़ी होती है वो ज़्यादा पानी छोड़ता है, लेकिन ये हमारी जो सब्ज़ी है सरपुतिया के जैसे है, इसमें ज़्यादा पानी नहीं निकलता है, बस थोड़ा सा पानी निकलेगा। इसे मैं ढक कर के कुक कर रही हूँ। तो पाँच मिनट मैंने कुक किया, पानी निकल गया है इसका काफ़ी। तो इसे हम इसी तरीके से पकाएंगे और पानी को जलने नहीं देंगे। मीडियम फ्लेम पे इसे कुक करेंगे ताकि ये पानी के साथ साथ अच्छे से गल जाए सब्ज़ी हमारी। तो इसे और मैं पाँच मिनट के लिए ढक देती हूँ, उसके बाद पकने देंगे।
तब ये देखिए पाँच से छः मिनट होने के बाद हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार है। मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब इसे मैं सर्व करती हूँ एक प्लेट में। चलिए दिखाती हूँ। तो ये हमारी मज़ेदार सी सब्ज़ी बन करके तैयार है। इसे आप रोटी के साथ, चावल के साथ खाइए। बहुत ही चटपटी हमारी ये सब्ज़ी बनी है। जिन लोगों को तुरई खाना पसंद नहीं है तो आप चने दाल डाल करके बनाइए और खिलाइए, सभी को पसंद आने लगेगी ये सब्ज़ी। तो और भी हमारे चैनल पे जा कर के नई नई रेसिपी देख सकते हैं। अगर हमारी आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। फिर से नई रेसिपी के साथ मिलते हैं और हमारे चैनल पे बने रहिए। तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।